Good evening to all students, welcome to Exampur. आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं जल्दी से एक बार इस सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो सभी को नमस्ते, सभी को प्रणाम और सभी जल्दी से आ जाइए। आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको हम करेंगे थ्योरी वाइज। काफ़ी बच्चे यहाँ पर थ्योरी क्लास की डिमांड कर रहे थे, तो अब हम लोगों की यह क्लास बहुत जल्दी मास्टर क्लास बनने वाली है, तो आप सभी यहाँ पर जल्दी से आ जाइए। नमस्ते। और सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैं आप लोगों को यहाँ पर डिस्कस कर देती हूँ, बता देती हूँ कि अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं यूपी पुलिस की, दिल्ली पुलिस की, एसएससी जीडी कांस्टेबल की, तो आप सभी के लिए आया हुआ है मिशन वर्दी कॉम्बो बैच। और इस बैच में आप देखेंगे कि बहुत सारे आपको अतिरिक्त फायदे भी यहाँ पर मिलते हुए दिखाई देंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पर कि अगर आ-, आप यह बैच लेते हैं, मिशन वर्दी, अ, कॉम्बो बैच लेते हैं, तो यहाँ पर आपको मिलेगी live classes, class PDF, test series मिलेगा और साथ में प्रैक्टिस क्विज भी मिलेंगे। करंट अफेयर की मैगजीन भी आप लोगों को मिलेगी जो इससे पहले किसी भी कोर्स में नहीं मिली है, तो एक प्रॉपर मैगजीन आप लोगों को यहाँ पर मिलेगी। इसकी आप लोग प्री बुकिंग कर सकते हैं। तो 16 अक्टूबर तक अगर आप सभी प्री बुकिंग करते हैं तो आप सभी को भारी डिस्काउंट यहाँ पर मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं कि भाई क्या है फायदे, क्या है फायदे बुकिंग करवाने के। प्री बुकिंग अगर हम कर रहे हैं तो बिल्कुल फ्री आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि, आ, इस टाइम पर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा, 15 से ज़्यादा मॉक टेस्ट आपको और ज़्यादा मिलेंगे, 150 रिकॉर्डेड वीडियो आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर, आ, देखने के लिए मिलेगी। क्लास की जो पीडीएफ है वह आप लोगों को साथ में ही जो अभी डेमो क्लासेस आप लोगों के दिखाई दे रही हैं उनकी फ्री में पीडीएफ भी आप लोगों को मिल रही है। क्लास के क्वेश्चंस मिलेंगे, करंट अफेयर का मैगजीन भी मिलेगा और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स भी आप लोगों को सॉल्व किए हुए यहाँ पर मिलेंगे। अब यहाँ पर बात आती है कि किस तरीके से आप सभी इस बैच को ले सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा कि गूगल प्ले स्टोर में आप जाना, अपने एप्लीकेशन को आप लोग क्या करोगे यहाँ पर अपडेट करोगे। अपडेट करने के बाद आप सभी को यहाँ पर कोई भी ना कूपन नहीं लगाना है, जैसे गिफ्ट 75, 60, हिंदी 60, 60, 75, इस तरीके से अलग-अलग जो कूपन है वो कूपन आपको यहाँ पर नहीं लगाना। बस आपको क्या करना है कि, अ, प्री बुकिंग के लिए किसी भी, अ, कूपन कोड की आवश्यकता आप लोगों को नहीं है। आप लोगों को क्या करना है यहाँ पर कि Exampur एप्लीकेशन को सबसे पहले आप अपडेट करेंगे। अपडेट करने के बाद Exampur एप्लीकेशन को आप लोगों को डाउनलोड करना है या अपडेट करना है। Then उसके बाद आप सभी जब यह कोर्स लेते हैं तो दोबारा जब डेमो क्लासेस आप देखते हैं तो थोड़ी देर के लिए आप अपनी एप्लीकेशन को क्या कर देंगे, बंद करके रख देंगे थोड़ी देर के लिए, ठीक है।
फिर आपको क्या करना है, सबसे पहले पेड कोर्सेज में जाना है। पेड कोर्सेज में जाने के बाद आप सभी अपना आज ही यहाँ पर कोर्स परचेज कर सकते हैं, प्री बुकिंग कर सकते हैं। यहाँ पर जाकर के आप प्री बुकिंग करेंगे अपना। प्री बुकिंग करने के बाद आप लोग थोड़ी देर बाद देखेंगे तो आपको कहाँ पे जाना है, माई कोर्सेज में जाना है। और जैसे ही माई कोर्सेज आप लोगों का दिखाई देगा वैसे ही वहां पर आपको अपना कोर्स दिख जाएगा। ठीक है, चलिए दीदी हैप्पी करवा चौथ। अच्छा, सभी लोगों को करवा चौथ की हार्दिक शुभकामनाएं। किन्होंने फास्ट रखा होगा, किन्होंने नहीं रखा होगा, किसी के लिए किसी और ने रखा होगा, ठीक है। तो सभी को करवा चौथ की बहुत सारी शुभकामनाएं। और चलिए सेशन को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आज का जो टॉपिक है हमारा बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम बात करेंगे पुष्प के बारे में, फ्लावर्स के बारे में, और किस तरीके से पॉलिनेशन होता है, परागण होता है, उस तरीके के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले बात होती है यहाँ पर कि पुष्प होता क्या है। अगर आप सभी बात कर रहे हो पुष्प के बारे में, आप सभी बात कर रहे हो यहाँ पर फ्लावर के बारे में, तो फ्लावर होता क्या है, पुष्प होता क्या है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को यह समझना पड़ेगा कि जो भी पुष्प होता है वह सिर्फ और सिर्फ एंजियोस्पर्म्स में ही पाया जाता है। हिंदी में अगर हम बात करें तो जो सिर्फ आवृत बीजी, क्या आवृत बीजी जो पेड़ पौधे होते हैं, जो पादप होते हैं, उन्हीं में ही आपको पुष्प देखने के लिए यहाँ पर मिलता है। और इसी वजह से इनको क्या कहा जाता है, तो लिखिएगा, इसी वजह से इनको फ्लावरिंग प्लांट्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है, फ्लावरिंग प्लांट्स कहा जाता है, यानी पुष्पधारी इनको यहाँ पर कहा जाता है। ठीक है, तो यहीं से स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं यह कि भाई अगर आप फ्लावर्स, पुष्पधारी पौधे या पुष्प के बारे में बात कर रहे हैं तो पुष्प है क्या, ठीक है, पुष्प है क्या, इस चीज को आपको यहाँ पर हमें समझना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर बात करेंगे कि जो भी आपका पुष्प होता है वह है क्या। तो जब कभी भी आप एंजियोस्पर्म्स के बारे में, आवृत बीजी पेड़ पौधों के बारे में यहाँ पर बात करते हैं, तो यह एक रिप्रोडक्टिव यानी एक प्रजनन संरचना के समान यह काम यहाँ पर करता है। ठीक है, तो ध्यान रखना यहाँ पर कि अगर आप नॉर्मली तौर पर इसको देखें तो यह किसकी तरह यहाँ पर काम करता है वो आपको दिखाई देगा, प्रजनन संरचना यानी कि रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर की तरह काम करता हुआ यह दिखाई देता है। तो अगर आपसे कभी भी यह प्रश्न पूछा जाए कि कोई भी यहाँ पर पेड़ पौधे हैं, खास तौर से जो एंजियोस्पर्म है, खास तौर से यहाँ पर जो आवृत बीजी है, उसमें अगर फ्लावर्स के बारे में हम बात कर रहे हैं, पुष्प के बारे में बात कर रहे हैं, तो पुष्प है क्या, तो आंसर करना कि यह तो प्रजनन संरचना यानी कि जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है उसको दर्शाने का काम यह यहाँ पर करता है। इसी तरीके से एक और शब्द आप लोगों के एग्जाम में पूछा जा सकता है कि अगर हम बात करते हैं एस्टिवेशन के बारे में, पुष्पदल विन्यास के बारे में, तो पुष्पदल विन्यास का क्या यहाँ पर मतलब होता है।
तो एस्टिवेशन यानी पुष्पदल विन्यास का मतलब होता है कि अगर आप किसी पुष्प को देखते हो, किसी फ्लावर को देखते हो, तो उस फ्लावर में पंखुड़ियां होती हैं, पेटल्स होती हैं, और जो पेटल्स होती हैं वह कैसी है, लाइन से इस तरीके से यहाँ पे लगी हुई है, है ना। तो इस तरीके से आप देखो कि कोई फूल है जिसमें पांच, किसी में तीन, किसी में चार, किसी में दस, किसी में बहुत सारे क्या है, छोटी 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 बहुत सारी उसकी पंखुड़ियाँ लगी हुई हैं। तो वह किस तरीके से लगी हैं, उनका जो अरेंजमेंट होता है, उनकी जो व्यवस्था होती है वह किस तरीके की होती है, उसी को हम यहाँ पर क्या कहते हैं, पुष्पदल विन्यास या फिर एस्टिवेशन उसको हम यहाँ पर कहते हैं। तो फूलों की कली में पंखुड़ियों और पंखुड़ियों की जो व्यवस्था होती है, यानी कि the arrangement of the flowers and buds, क्या यहाँ पर कहलाता है, एस्टिवेशन यहाँ पर कहलाता है। ठीक है, तो इस चीज को यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। चलिए अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि जब कभी भी हम फ्लावर्स के बारे में बात करते हैं तो फ्लावर्स के कौन-कौन से भाग यहाँ पर हो सकते हैं, इनके ऊपर भी प्रश्न काफी ज्यादा पूछा जाता है। तो यहाँ पर अगर आप पुष्प के बारे में बात कर रहे हैं तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि जो भी फ्लावर होते हैं, जो भी यहाँ पर पुष्प होते हैं, वह कैसे हैं, तो आंसर करना कि वह क्या काम यहाँ पर कर रहे हैं, रिप्रोडक्शन का काम कर रहे हैं, प्रजनन का काम यहाँ पर कर रहे हैं। तो प्रजनन की अगर हम बात करें तो दो तरीके से हम बांट सकते हैं, एक मेल एक फीमेल, एक नर और एक स्त्री। तो बिल्कुल इसी तरीके से अगर हम किसी भी फ्लावर के बारे में बात कर रहे हैं तो जो फ्लावर होगा उसमें दो भाग होगा, एक होगा स्त्री वाला भाग और एक भाग कैसा होगा यहाँ पर, पुरुषों वाला भाग यहाँ पर होगा। तो चलिए यहीं से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जब हम यहाँ पर किसी भी पुष्प को देखते हैं, जैसे यह पुष्प जो है यह किसका पुष्प है, हिबिस्कस। हिबिस्कस मतलब क्या होता है, गुड़हल। तो गुड़हल यानी हिबिस्कस के फ्लावर की अगर हम यहाँ पर बात करें तो ये जो फ्लावर है यह कैसा है, उभयलिंगी है। उभयलिंगी मतलब हर्माफ्रोडाइट है, बाइसेक्सुअल है, जहां पर मेल और फीमेल दोनों भाग आपको दिखाई दे रहे हैं। नॉर्मली तौर पर अगर आप किसी भी फ्लावर के बारे में बात करते हैं तो जो फ्लावर है बीच में आपको ये क्या दिखाई दे रहा है, एक बड़ा सा हिस्सा दिखाई दे रहा है जिसको क्या कहा जाता है, पिस्टिल कहा जाता है। और पिस्टिल को ही हम लोग और किस नाम से यहाँ पर जानते हैं, तो लिखना कि इसी को हम कार्पल के रूप में भी यहाँ पर जानते हैं। किस रूप में, कार्पल के रूप में भी हम इसको यहाँ पर जानते हैं। ठीक है, कार्पल को ही और क्या कहा जाता है यहाँ पर, तो लिखेगा गाइनोशियम भी इसी को ही यहाँ पर कहा जाता है, या फिर इसी को ही हम लोग स्त्री केसर के रूप में भी यहाँ पर जानते हैं। तो अगर स्त्री केसर के बारे में, फीमेल के बारे में बात हो रही है तो जो फीमेल है उसमें आप क्या देखेंगे, स्त्री केसर, गाइनोशियम, पिस्टिल, कार्पिल, ऐसे अलग-अलग नामों से इसको हम यहाँ पर जानते हैं और यह स्त्री के भाग को या स्त्री वाले जनन को यहाँ पर यह दर्शाता है। ठीक है, दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं वो आएगा आपका स्टेमन। स्टेमन की अगर हम बात करें तो यह कैसा है, पुंकेसर कहलाया जाता है।
और इसी को हम कई बार और दूसरे किस नाम से जानते हैं, तो लिखिएगा यहाँ पर कि इसे हम एंड्रोशियम के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं। जैसे कि वहाँ पे गाइनोशियम होता है, ऐसे ही यहाँ पर क्या हो गया कि एंड्रोशियम के नाम से भी हम इसको जानते हैं। कैसे याद इसको हम यहाँ पर रख सकते हैं, तो सबसे पहले आपको यह देखना है कि अगर आप स्टेमन के बारे में बात कर रहे हो तो मैन, तो मैन का क्या मतलब होता है? मैन का मतलब होता है आदमी, पुरुष, है ना। तो इसी तरीके से कि जहां पर मैन लिखा हुआ है तो वह क्या हो गया, पुरुष, ठीक है। तो अगर आपसे कभी यह पूछा जाए कि कोई भी यहाँ पर फ्लावर है और उस फ्लावर में पुरुष वाला हिस्सा कौन सा होगा, मेल वाला हिस्सा कौन सा होगा, तब आपका क्या आंसर हो जाएगा कि पुंकेसर स्टेमन, जिसको आप एंड्रोशियम यहाँ पर कह रहे हैं। और स्त्रियों वाली अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो स्त्रियों वाला जो होगा वह क्या होगा यहाँ पर, तो आप कैसे बताएंगे यहाँ पर कि भाई वह तो क्या हो गया, कार्पल हो गया या फिर पिस्टल हो गया या फिर गाइनोशियम या फिर स्त्रीकेसर, इसको हम यहाँ पर कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब इसके आगे हम नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। अब हम इसके अलग-अलग भागों के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। तो जैसे सबसे बीच में आपको कौन सा भाग दिखाई दे रहा है, यहाँ पर स्त्री केसर दिखाई दे रहा है। अब स्त्री केसर में जो सबसे ऊपर का हिस्सा होता है इसको किस नाम से हम जानते हैं, तो आंसर करना, इसको हम कहते हैं स्टिग्मा, ठीक है। और जो बार-बार यहाँ पर कॉपी पेस्ट करेगा, बार-बार यहाँ पर बहुत जरूरत से ज्यादा इंगेजमेंट देगा, उसको फिर मैं थोड़ी देर के लिए उसके जो कमेंट है उसको रिस्ट्रिक्टेड कर दूंगी। आप लोगों को कई बार यहाँ पर कहा है कि कुछ जो पुरानी वीडियोस हैं वह शो नहीं हो रही, हम भी उस बात से बहुत परेशान हैं क्योंकि जो चैनल है वो लगातार बार-बार हैक होता जा रहा है। तो इसमें आप लोगों के साथ की आवश्यकता है। आप लोग बार-बार सेम ही यहाँ पर कमेंट करते हैं, बार-बार एक ही जैसा, और जब एक बार मैंने आपका कमेंट देख लिया, आप बार-बार इतना कमेंट क्यों कर रहे हो आशु, क्यों इतना आप कमेंट कर रहे हो आशु, आशीष, जो दोनों आपने नाम लिख रखा है, इसकी इस वजह से मुझे दूसरे बच्चों जो पढ़ रहे हैं उनका, अ, कमेंट नहीं शो होता है। तो बार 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 अगर आप देखेंगे तो ये ठीक बात नहीं है, ठीक है। पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि जब कभी भी हम इस तरीके से किसी भी स्त्री केसर के बारे में बात करेंगे तो स्त्री केसर का जो सबसे ऊपर का भाग होता है उसको हम किस नाम से यहाँ पर जानते हैं, तो अब आपको यहाँ पर आंसर करना है स्टिग्मा के नाम से इसको हम यहाँ पर जानते हैं। और जो भी यहाँ पर स्टिग्मा होता है उसको किस नाम से जाना जाता है, वर्तिकाग्र इसको हिंदी में कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जा रहा है, वर्तिकाग्र इसको हिंदी में यहाँ पर कहा जा रहा है। दूसरे नंबर पर आप बात करेंगे जो ये लंबा सा भाग हमें यहाँ पर दिखाई देता है इसको क्या, क्या कहते हैं हम, स्टाइल कहते हैं, यानी कि वर्तिका इसको हम यहाँ पर कहते हैं। क्या कह रहे हैं इसको हम, वर्तिका यहाँ पर हम कह रहे हैं, ठीक है। और फिर सबसे लास्ट में ये जो बड़ा सा हिस्सा आपको सूजा हुआ सा बड़ा सा स्वेलन हिस्सा दिखाई देता है इसको हम क्या कहते हैं, ओवरी हम इसको यहाँ पर कहते हैं। तो ओवरी का क्या मतलब हो गया यहाँ पर, अंडाशय हो गया।
क्या हो गया यहाँ पर? अंडाशय हो गया। और जब हम कभी ओवरी को और बहुत ध्यान से देखें तो आप देखिए ये वाला पोर्शन ओवरी है, लेकिन ओवरी में बीच में आपको कुछ इस तरह की भी संरचनाएं यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। और ये जो इस तरह की संरचना आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, इसको क्या कहा जाता है? तो लिखिए इसे ओव्यूल्स कहा जाता है। और हिंदी में इसे क्या कहा जाता है? बीजांडु या बीजांड यहाँ पर कहा जाता है। तो अगर आपसे कभी इस तरह का प्रश्न पूछा जाए कि यह बताइए कि जो पिस्टल है या कार्पल है, गाइनोशियम है, स्त्री केसर है, इनकी अगर हम बात कर रहे हैं तो इसके कौन-कौन से भाग होंगे? सबसे ऊपर अगर हम देखें तो वर्तिकाग्र होगा, जिसको हम क्या कहते हैं यहाँ पे स्टिग्मा। बीच वाला जो हिस्सा होता है उसको हम स्टाइल यानी कि वर्तिका कहते हैं। बी जो सबसे लास्ट में एक मोटा सा सूजा हुआ सा हिस्सा, फूला हुआ सा हिस्सा दिखाई देता है, इसको हम ओवरी यानी कि अंडाशय कहते हैं। और बीच में आपको यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है? ओव्यूल्स यानी कि बीजांड यहाँ पर कहते हैं। अब एक चीज और आप लोगों को ध्यान में यहाँ पर रखना है कि जब परागण की प्रक्रिया होती है, जब पॉलिनेशन की प्रक्रिया होती है, तो उस टाइम पर जो वर्तिकाग्र है, स्टिग्मा है, यहीं पर आकर के जो पोलन ग्रेन्स होते हैं वह आकर के यहीं पर ही चिपक जाते हैं। जबकि अगर हम बात करते हैं कि जब निषेचन की प्रक्रिया होती है, जब कभी भी निषेचन की प्रक्रिया हो गई यानी कि फर्टिलाइजेशन यहाँ पर हो गया, तो उसके बाद आप क्या देखेंगे कि ये वाला जो हिस्सा आपका होता है, अंडाशय वाला हिस्सा, या किसमें यहाँ पर परिवर्तित हो जाता है? तो आंसर करना कि अंडाशय वाला जो हिस्सा होता है वह एक फल में परिवर्तित हो जाता है। फल में परिवर्तित हो गया, इसका मतलब कि एक फ्रूट में यह बट जाता है। और अगर आप ओव्यूल्स के बारे में बात करें तो ओव्यूल्स किसमें बदल जाता है? तो आंसर करना कि बीजों में यह यहाँ पर बदल जाता है। तो इस चीज को आप ध्यान में यहाँ पर रखिएगा, ठीक है? क्लियर है यहाँ तक? ओके। अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट बनता है अब पुंकेसर के बारे में। पुंकेसर की अगर हम बात करें तो ये वाला जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या है? सभी पुंकेसर का हिस्सा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और पुंकेसर की अगर हम बात करें तो पुंकेसर को हम दो तरीके से बांट करके यहाँ पर पढ़ते हैं। तो पुंकेसर में एक जो इस तरीके का हिस्सा होता है इसको हम फिलामेंट यानी कि तंतु यहाँ पर कहते हैं। और ये जो ऊपर वाला हिस्सा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसको हम एंथर यानी कि पराग कोश यहाँ पर कहते हैं। क्या कहते हैं? पराग कोश हम इसको यहाँ पर कहते हैं। और जो पोलन ग्रेन्स होते हैं यानी कि जो पराग कण होते हैं वो कहाँ पर बनते हैं? एंथर में यानी कि पराग कोश में ही यहाँ पर यह बनते हैं। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि इसी में ही फिर धीरे जाकर के क्या बनेगा, यहाँ पर पराग बनेगा। क्या बनेगा? पराग कण यहाँ पर बनेगा, जिसको क्या कहा जाता है? पोलन ग्रेन्स यहाँ पर कहा जाता है। क्लियर है? समझ आ गया यहाँ पर बात सभी को? ठीक है। आज सारे बच्चे कहाँ चले गए हैं भाई? इतने कम बच्चे क्यों हैं आज की क्लास में?
इसीलिए मैं कहती हूँ कि जब कोई भी नई क्लास आप लोगों की शुरू होती है तो उस टाइम पे तो आप लोग बिल्कुल कैसे आ जाते हो, इतने सारे बच्चे आ जाते हो, है ना। और फिर धीरे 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 करके आप क्या हो जाते हो, गायब हो जाते हो। पर सभी बच्चों को क्लास में जरूर आना है और डेली आना है, ठीक है। आप ही की वजह से मैं थ्योरी यहाँ पे पढ़ा रही हूँ। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा यहाँ पर पॉइंट बनता है कि अगर हम किसी भी पुष्प को यहाँ पर देखते हैं तो जो पुष्प है या तो वह उभयलिंगी होता है यानी बाइसेक्सुअल होता है, दोनों लिंग आपको यहाँ पर समान दिखाई देते हैं, या फिर आप देखेंगे कि सिर्फ एक ही लिंग आपको यहाँ पर दिखाई देता है। तो इसको कैसे हम यहाँ पर समझ सकते हैं, बहुत ही शानदार चैप्टर है ये, पता बड़ा मजा आता है इसको पढ़ने में। चलिए तो हम अब यहाँ पर क्या करेंगे, एक पुष्प बनाएंगे, है ना, बड़ा सुंदर सा एक हम यहाँ पर पुष्प बना रहे हैं भाई, बड़ा ही सुंदर सा, ठीक है। अब जो पुष्प हमारा होता है उस पुष्प की अगर हम बात करें तो एक हमारा ऐसा पुष्प है जिसमें स्त्री केसर और पुंकेसर दोनों हैं। तो ये पहले हमने यहाँ पर क्या बना लिया, स्त्री केसर, और फिर हमने इधर बना लिया क्या, पुंकेसर, ठीक है। तो अगर हमने यहाँ पर देखा कि भाई स्त्री केसर और पुंकेसर दोनों ही हमको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, ये हो गया हमारा स्त्री केसर, ये हो गया हमारा यहाँ पर पुंकेसर, ठीक है, बन गया सुंदर सा। चलो तो अब इसका हम लेबलिंग यहाँ पर करते हैं। ये हो गया हमारा पुंकेसर और ये हो गया स्त्री केसर। हिंदी इंग्लिश में अगर हम देखें तो इसको हम क्या कहेंगे यहाँ पर, स्टेमन, और स्त्री केसर को हम क्या कहेंगे यहाँ पर, कार्पल या पिस्टिल, जो भी आपको यहाँ पर कहना है। इस तरह के जो पुष्प यहाँ पर होते हैं वह पुष्प किस तरीके के होते हैं, तो ध्यान दीजिएगा, ये पुष्प कहलाया जाता है क्या, परफेक्ट या फिर कंप्लीट फ्लावर यहाँ पर कहलाया जाता है। कंप्लीट फ्लावर यहाँ पर कहलाया जाता है, यानी कि पूर्ण पुष्प हम इसको यहाँ पर कहते हैं। तो फटाफट से इसको नोट कर लो, ठीक है। और दूसरे नंबर पर इस तरह के जो पुष्प होते हैं उनको और क्या कहा जाता है, तो लिखे यहाँ पर, इन्हें हर्माफ्रोडाइट भी कहा जाता है। हिंदी में अगर हम बात करें तो इसे हम उभयलिंगी पुष्प यहाँ पर कहते हैं। तो फटाफट से इसको भी आप लोग यहाँ पे नोट कर लो। चलो फटाफट से इसको नोट करो। फिर इसके बाद जो नेक्स्ट आपका पॉइंट आता है कि इसे ही हम बाइसेक्सुअल फ्लावर भी कहते हैं, यानी कि द्विलिंगी, द्विलिंगी पुष्प भी हम इसको यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। तो फटाफट से इसको नोट कर लीजिए। अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। अब एक फ्लावर और हम यहाँ पर बनाएंगे, ठीक है। और इस फ्लावर की अगर हम यहाँ पर बात करें तो ये फ्लावर कैसा होगा, तो अब देखो इस फ्लावर की अगर हम बात करें तो भाई ये जो फ्लावर है इसमें आप देख रहे हो कि या तो स्त्री केसर है या तो पुंकेसर है, यानी या तो आप इसमें क्या देखोगे कि स्त्री केसर पाया जाएगा यहाँ पे अगर आप एक पुष्प के बारे में बात कर रहे हो तो यहाँ पर क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक ही स्त्री केसर पाया जा रहा है, या फिर हो सकता है कि सिर्फ इस एक पुष्प में पुंकेसर ही यहाँ पर पाया जाए। तो इस तरह का जो पौधा होगा, उस पुष्प होगा, उसको हम क्या कहेंगे यहाँ पर, इनकम्प्लीट FLOWER कहेंगे। क्या कहेंगे? इनकम्प्लीट FLOWER इसको हम यहाँ पर कहेंगे। हिंदी में अगर हम बात करें तो इसे हम अपूर्ण पुष्प यहाँ पर कहेंगे। और यह कैसा होता है? यूनिसेक्सुअल होता है। कैसा होगा? यूनिसेक्सुअल, यानी एक लिंगी पौधा यहाँ पर यह होता है। क्लियर है? बात समझ आ गया? तो यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया उसको समझो कि अगर दोनों हैं तो ये कैसा है, उभयलिंगी, क्योंकि दोनों लिंग यहाँ पर उपलब्ध है। लेकिन अगर आप देख रहे हो कि सिर्फ एक ही है, या फिर ऐसा कोई यहाँ पर FLOWER हो सकता है जहां पर आप देखें कि एक और ऐसा हमने यहाँ पर पुष्प बनाए, बना रहे हैं कि इस पुष्प की अगर हम बात करें तो इस पुष्प में सिर्फ और सिर्फ क्या है, पुंकेसर ही है। तो यहाँ पर भी ध्यान रखेंगे कि इसमें क्या है, सिर्फ पुंकेसर ही है, यहाँ पर स्त्री केसर है ही नहीं। ठीक है, यहाँ पे स्त्री केसर है ही नहीं, तो यह भी कैसा हो गया आपका, अपूर्ण पुष्प ही हो गया। तो ये भी आपका अपूर्ण पुष्प है, ये भी आपका यहाँ पर अपूर्ण पुष्प होता है। तो इसको आप लोग यहाँ पे नोट कर लीजिए। ठीक है, इसको आप लोग यहाँ पर अच्छे से नोट कर लीजिए। चलो ठीक है, क्लियर है। चलिए कर लिया सभी ने नोट यहाँ पर, आ गया सबको यहाँ पर समझ। ठीक, अब इसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। अगर हम यहाँ पर अपने पुष्पों को अच्छे से देखें, ठीक है, अगर हम यहाँ पर अपने पुष्पों को और अच्छे से यहाँ पर देखें तो पुष्प में कुछ और भी बातें आपको यहाँ पर देखने योग्य मिलेंगी। तो ये स्त्री केसर पुंकेसर हमने यहाँ पर बहुत ही अच्छे से पढ़ लिया। अब और भी चीजें हम यहाँ पर देखेंगे। अगर आप किसी भी पौधे को देखो, पौधों में उसकी खूबसूरती यानी चार चांद लगाने का काम कौन यहाँ पर करता है, तो आंसर करना कि उसके जो पेटल्स होती हैं, उसकी जो पंखुड़ियां होती हैं, वही यह काम यहाँ पर करता है। तो अगर आप देखेंगे कि भाई इस तरीके से एक पंखुड़ी यहाँ पर है, तो जो पंखुड़ी होती है उसको क्या कहा जा रहा है, पेटल कहा जा रहा है, पंखुड़ी कहा जा रहा है। अब जो भी यहाँ पर पंखुड़ी है वह सिर्फ एक तो नहीं होगी, ठीक है, सिर्फ एक तो नहीं होगी, एक दूसरी पंखुड़ी ये भी होगी, एक तीसरी पंखुड़ी ये भी होगी, ऐसे बहुत सारी पंखुड़ियां यहाँ पर हो सकती हैं। तो जब बहुत सारी पंखुड़ियां मिल जाती हैं और एक पूरा चक्र यहाँ पर बना लेती हैं तो उसको क्या कहा जाता है, कोरोला कहा जाता है। क्या कहा जाएगा, कोरोला कहा जाता है। तो ध्यान रखना, ठीक है। तो अगर एक पंखुड़ी है तो उसको हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं, तो आंसर करना कि एक पंखुड़ी अगर है तो उसको हम क्या कह रहे हैं, पेटल कह रहे हैं। लेकिन अगर बहुत सारी पंखुड़ियां आपस में मिलकर के पूरा एक चक्र बनाने का काम यहाँ पर कर रही हैं तो उसको क्या कहा जाएगा? कोरोला यहाँ पर कहा जाएगा। ठीक है, क्लियर है। अब इसी तरीके से नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं कि जब पंखुड़ियां जो होती हैं या पुष्प जो होता है, पुष्प को नीचे की तरफ से होल्ड करने वाला, पकड़ करके रखने वाला भी होता है। तो जैसे पंखुड़ियां हैं, इसको नीचे से होल्ड करने के लिए इस तरीके की भी संरचना होती है। जैसे आपने यहाँ पर देखो, मैंने बनाया ना, ये इस तरह की संरचना, इस तरह की संरचना भी तो होती है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप एक के बारे में बात करें, ये सिर्फ एक के बारे में, तो अगर यह सिर्फ एक है तो इसको क्या कहा जाता है? सैपल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सैपल कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जा रहा है? सैपल कहा जा रहा है। लेकिन अगर ये बहुत सारे से मिलकर के बनी, पूरा एक चक्र बनाएंगी ना, नीचे से पकड़ करके जो भी फ्लावर होता है उसको नीचे से पूरा पकड़ करके ये रखेंगी, तो नीचे से जब ये पूरा पकड़ करके रखती हैं और ये पूरा चक्र बनाती हैं, यानी बहुत सारे सैपल को मिला करके यहाँ पर क्या बनेगा? तो लिखेगा कैलिक्स बनता है। क्या बनता है? कैलिक्स। कैलिक्स यहाँ पर बनता है। बहुत ज्यादा एग्जाम में यह पूछा जाता है। ठीक है, तो मैंने क्या बताया कि एक हमारी पंखुड़ी है जिसको हम कह रहे हैं पेटल, और बहुत सारी पंखुड़ियां एक पुष्प को बना रही हैं, तो उसको क्या कहा जाता है यहाँ पर? तो आंसर करना कि उसे हम कहते हैं कोरोला। इसी तरीके से नीचे की तरफ से हरे रंग की एक आकृति होती है जो पुष्प को नीचे से पकड़ करके रखती है, और सिर्फ उसकी एक, एक भाग की अगर हम बात करें तो उसको सैपल कहा जाता है, और बहुत सारे सैपल मिल करके एक पूरा नीचे से चक्र यहाँ पर बनाते हैं जिसको क्या कहा जाता है? कैलिक्स यहाँ पर कहा जाता है। <coughs> ठीक है, यहाँ तक बात सबको समझ आ गई। ठीक, अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। तो ये हमने यहाँ पर देखा कि ये क्या था, इस तरीके से एक कैलिक्स था, सॉरी एक यहाँ पर सैपल था, और सैपल ने जब इस तरीके से पूरा यहाँ पर बनाया तो इसको हम क्या कह रहे हैं, पूरा का पूरा एक चक्र बनाया तो इसको हम क्या कह रहे हैं यहाँ पर, कैल, कैलिक्स यहाँ पर कह रहे हैं। सैपल था ये, इसने कैलिक्स यहाँ पर बनाया। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है कि जब आप किसी फ्लावर को देखते हो तो उसकी डंठल भी तो होती है, डंठल मतलब नीचे उसको पकड़ने वाला भाग भी तो होता है, उसको क्या कहा जाता है? तो लिखिएगा उसे हम पेडिकल कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम? पेडिकल यहाँ पर कहते हैं। तो अगर आपसे कभी भी यह प्रश्न पूछा जाता है कि उसको क्या कहा जाएगा, जो नीचे की तरफ डंठल है उसको क्या कहा जाता है, तो आंसर करना कि उसको हम पेडिकल के नाम से यहाँ पर जानते हैं। क्लियर है, याद रहेगा यहाँ तक? ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। कभी-कभी आप कुछ पुष्पों के बारे में बात करो तो पुष्पों में आप क्या देख रहे हो, जैसे ये क्या है हमारा कैलिक्स है, ठीक है। ये क्या है हमारा यहाँ पर? FLOWER है, ठीक है, ओके। अब कई बार आप यह देखते हैं कि कैलिक्स के नीचे भी ना कुछ इस तरह की आकृति आपको निकली हुई सी दिखाई देती है, ऐसे ऐसे, जैसे कि आप सभी ने भिंडी खाई है, है ना। भिंडी की अगर हम बात करें तो भिंडी को आप देखना कि जो भिंडी है उसमें आप क्या देखेंगे, नीचे की तरफ से इस तरह से हिस्सा निकला हुआ दिखाई देता है। या कुछ फ्लावर्स होते हैं, जैसे कि आप गुड़हल के फूल के बारे में बात करो तो उसमें आप देखोगे कि सैपल या कैलिक्स के नीचे भी कुछ इस तरह की संरचना यहाँ पर निकलते हुए दिखाई देती है। और इसको किस नाम से जाना जाता है, तो इसे हम कहते हैं ईपी कैलिक्स। क्या कहते हैं इसको हम यहाँ पर? ईपी कैलिक्स इसको हम यहाँ पर कहते हैं। तो यहाँ पर यह क्यों इंपॉर्टेंट है, यह मैं क्यों बता रही हूँ, क्योंकि कई बार आपके एग्जाम में यह पूछा जाता है कि जो भी हमारा पुष्प है, कई बार उसमें कैलिक्स के अलावा ईपी कैलिक्स भी पाए जाते हैं। तो ऐसे कौन सा पुष्पों का परिवार है या ऐसा कौन सा यहाँ पर प्लांट्स हैं या ऐसा कौन सा उस, उनका परिवार है या कुल है जहां पर ईपी कैलिक्स भी पाया जाता है। तो आपको बताना है कि मालवेसी परिवार, क्या यहाँ पर मालवेसी, मालवेसी परिवार की अगर हम बात करें या कुल की अगर हम बात करें तो इसमें पाए जाने वाले जो पुष्प होते हैं उनमें कैलिक्स के नीचे की तरफ ईपी कैलिक्स भी पाया जाता है। जैसे कि अगर आप ओकरा यानी कि भिंडी के बारे में बात करते हैं, आप गुड़हल के बारे में बात करते हैं, आप कपास के पौधे के बारे में बात करते हैं, कोको के पौधे के बारे में बात करते हैं, तो इन चारों के ऊपर काफी ज्यादा प्रश्न पूछा जाता है। तो आपको आंसर करना है कि यह किससे संबंधित है, मालवेसी फैमिली से यह संबंधित यहाँ पर होते हैं। और इनको अगर और ध्यान से यहाँ पर देखें तो यहाँ पर एपिकैलिक्स पाया जाता है। ठीक है, चलो आ, दीदी बता दो प्लीज। हाँ आ, गोविंदा एक बार फिर से आप यहाँ पर क्वेश्चन अपना पूछ लेना, सॉरी मैं देख नहीं पाई आपका क्वेश्चन। ठीक है, क्लियर है। चलिए अब इसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट की ओर बात करते हैं जो कि एक बहुत ही शानदार सी बात है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर परागण यानी कि पॉलिनेशन के बारे में, कि पॉलिनेशन यानी कि जो परागण है वह क्या यहाँ पर होता है। तो देखिए अभी तक हमने क्या पढ़ा, पुष्प क्या था, पुष्प के अलग-अलग भाग यहाँ पर क्या होते हैं, उनका क्या नाम होता है, ये सब कुछ हमने यहाँ पर पढ़ा। अब हम बात करेंगे यहाँ पर किसके बारे में, परागण के बारे में बात करेंगे। और परागण की अगर हम बात करें तो परागण का क्या मतलब होता है, तो देखिए परागण की अगर हम बात करते हैं तो परागण का क्या मतलब होता है। परागण का मतलब होता है कि जो भी हमारा स्त्री केसर है, जो भी हमारा यहाँ पर स्त्री केसर है और पुंकेसर है, तो पुंकेसर में क्या बन रहा है, यहाँ पर पोलन ग्रेन्स बन रहे हैं यानी परागकण बन रहे हैं, और पुंकेसर से पराग कणों का निकल करके जो स्त्री केसर है उसके कहां पर पहुंच जाना, स्टिग्मा में पहुंच जाना, उसके वर्तिकाग्र में पहुंच जाना। और इसी जर्नी को, इसी तरह के जर्नी को हम क्या यहाँ पर कहते हैं, पॉलिनेशन यहाँ पर कहते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर, तो, अ, RPF SI, RPF SI की यही क्लास चल रही है गोविंदा, ठीक है, यही क्लास चल रही है, वही पढ़ाया जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए, परागकण का पुंकेसर से स्त्री केसर के वर्तिकाग्र तक पहुंचने की जो प्रक्रिया होती है उसी को हम यहाँ पर क्या कहते हैं, पॉलिनेशन यहाँ पर कहते हैं। यानी कि pollination is the act of the transferring pollen grains from the male anther of a flower to the female stigma, ठीक है। और इसी को यहाँ पर क्या कहा जाता है, तो आंसर करना है आपको कि पॉलिनेशन यानी कि परागण, इसी को ही यहाँ पर कहा जाता है। क्लियर है? अब जब कभी भी हम परागण के बारे में बात करते हैं तो परागण कितने प्रकार का यहाँ पर हो सकता है, ये भी तो इंपॉर्टेंट है कि अगर आप परागण के बारे में बात कर रहे हैं तो जो परागण है वह कितने प्रकार का यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। तो परागण की अगर हम बात करेंगे तो परागण सबसे पहले दो प्रकार का हो सकता है। तो चलिए नोट करते हैं कि वह क्या-क्या यहाँ पर होगा। तो लिखिए कि परागण की अगर हम बात करें तो परागण दो प्रकार का यहाँ पर हो सकता है। पहला है यहाँ पर सेल्फ पॉलिनेशन यानी स्वपरागण, और जो दूसरा है वो है क्रॉस पॉलिनेशन। और क्रॉस पॉलिनेशन की अगर हम बात करें तो वो आएगा पर परागण, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। नमस्ते, नमस्ते सभी को नमस्ते। और जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं जल्दी से एक बार इस सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ठीक है। ठीक है, क्लियर है? ठीक है गुड़िया, ओके। और जितने भी बच्चे हैं डेली क्लास में आना, ओके। अब नेक्स्ट, अब पॉलिनेशन परागण और फिर आ गया सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन, दो तरीके से यह होता है। तो स्वपरागण, स्व मतलब खुद में ही, जब पुष्प कैसा है, बहुलिंग, अ, इस, अ, स्त्रीलिंग पुल्लिंग दोनों एक ही पास है, पुंकेसर स्त्री केसर दोनों ही है, तो वो आराम से अपने आप में ही पॉलिनेशन कर सकता है। एक पौधे के अंदर ही परागण की प्रक्रिया हो गई, पॉलिनेशन की प्रक्रिया हो गई, तो उसको हम क्या कह रहे हैं यहाँ पर, पॉलिनेशन कह रहे हैं। लेकिन अगर किसी और पौधे में जाकर के पॉलिनेशन होगा, परागण होगा, तो उसको क्या कहा जाता है, क्रॉस पॉलिनेशन यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है। तो इस चीज को आपको ध्यान में यहाँ पर रखना है। अब इन दोनों में अंतर कैसे है और इनके क्या-क्या प्रकार यहाँ पर हो सकते हैं, उस चीज को हम यहाँ पर समझेंगे। तो सबसे पहले आता है यहाँ पर ऑटोगैमी, सबसे पहले आता है ऑटोगैमी और दूसरे नंबर पर आता है गिथियोग्रेमी, गिथियो या गिटियोगैमी, जो भी आप लिखना चाहें।
गीटोगैमी, ठीक है, ये दो प्रकार के यहाँ पर होते हैं। अब इन दोनों की अगर हम बात करें तो इन दोनों में क्या-क्या अंतर यहाँ पर हो सकते हैं, ठीक है। अब जैसे कि मैं आपको यहाँ पर इन दोनों में अंतर बताती हूँ। अब जैसे मान लो हमारे पास क्या है, एक यहाँ पर पुष्प है, ठीक है, एक हमारे पास इस तरीके से यहाँ पर एक पुष्प है, और ये पुष्प कैसा है, हर्माफ्रोडाइट। हर्माफ्रोडाइट का मतलब होता है कि यह जो पुष्प है यह कैसा है, यहाँ पर उभयलिंगी है। तो यहाँ पर हो गया स्त्री केसर, यहाँ पर हो गया आपका पुंकेसर, और इसको हम लोग जरा आउटलाइन कर लेते हैं। ये मैं रफ डायग्राम बना रही हूँ आप लोगों को समझाने के लिए, ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही नहीं है, रफ डायग्राम है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप एक पुष्प के बारे में बात कर रहे हो और इस पुष्प को अगर आप देखें तो स्त्री केसर और पुंकेसर दोनों साथ में ही दिखाई दे रहा है। स्त्री केसर और पुंकेसर अगर दोनों ही साथ में दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर पूरी संभावना है कि जो पोलन ग्रेन्स हैं, जो परागकण है, वो उनका जो परागण है वो यहीं पर ही हो जाए, सेम FLOWER में ही हो जाए, है ना, सेम FLOWER में ही हो जाए, बहुत बहुत हो सकता है, आराम से हो सकता है। तो इस तरह का जो POLLINATION होता है उसको क्या कहा जाता है, ऑटोगैमी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, तो लिख सकते हैं इसे क्या कहा जा रहा है, ऑटोगैमी यहाँ पर कहा जा रहा है। क्लियर है। अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट बनता है उसको देखेंगे। अगर हम बात करते हैं गीथियोगैमी के बारे में, तो गीथियोगैमी का क्या यहाँ पर मतलब होता है। जैसे कि हमारे पास एक यहाँ पर प्लांट है, ठीक है, और इस प्लांट की अगर हम बात करते हैं तो एक ही प्लांट में दो पुष्प यहाँ पर हो सकते हैं, भाई हो सकते हैं, दो पुष्प हो सकते हैं। एक पुष्प मान लो यहाँ पर खिला हुआ है और जो दूसरा पुष्प है वह यहाँ पर खिला हुआ है, ठीक है, इस तरीके से दो पुष्प है यहाँ पर, ठीक। अब दोनों पुष्पों की अगर हम बात करें तो एक पोलन ग्रेन्स यहाँ से उड़ते हुए उसी पौधे के किसी दूसरे में, दूसरे FLOWER में आकर के परागण कर देगा, तो उसको हम क्या कह सकते हैं, गिथियोगैमी कह सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर ध्यान रखना कि ये किसमें हो रहा है, सेम FLOWER में हो रहा है। और यहाँ पर आप क्या देखेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे कि जो POLLINATION है वह डिफरेंट, डिफरेंट FLOWER में हो रहा है। डिफरेंट FLOWER यानी कि अलग अलग पुष्पों में या पुष्पों के बीच हो रहा है। लेकिन जो पौधा होगा, वह कैसा होगा? एक ही होगा। जो पौधा होगा वह कैसा होगा? एक ही होगा। तो यहाँ पर आपको समझ आया, ऑटोगेमी का मतलब है कि एक ऐसा पुष्प, ऑटोगेमी का क्या मतलब हो गया? एक ऐसा पुष्प जहाँ पर स्त्री केसर और पुंकेसर दोनों हैं, ठीक है, और यहीं पर इसका परागण हो गया और इसको हम क्या कहते हैं? ऑटोगेमी। और गीथोगेमी की अगर हम बात करते हैं तो उसका क्या मतलब हो गया कि पौधा एक है, फ्लावर अलग-अलग है, और डिपेंड करता है कि जो फ्लावर है वह उभयलिंगी भी हो सकता है, हर्माफ्रोडाइट भी हो सकता है, और हो सकता है कि वह एक लिंगी भी हो, ठीक है, तो डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि डिफरेंट फ्लावर होगा, अलग-अलग पुष्प यहाँ होगा, लेकिन जो पौधा होगा वह एक जैसा ही यहाँ पर होगा, ठीक है। तो इस चीज को आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। क्लियर है? यहाँ तक बात समझ आ गई सभी को? चलो अब इसके आगे हम नेक्स्ट पॉइंट की ओर बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है यहाँ पर परपरागण। अब जब कभी भी हम परपरागण के बारे में बात करते हैं तो जो परपरागण है वह अलग-अलग प्रकार से यहाँ पर हो सकता है। जैसे कि परपरागण की अगर हम बात करें तो वह अलग-अलग प्रकार से यहाँ पर हो सकता है। पहला होता है अबायोटिक फैक्टर की वजह से, यानी अजैविक घटकों की वजह से, ठीक है। और दूसरा होता है यहाँ पर जैविक घटक से, जैविक घटक से। आप सभी को यह बात बहुत अच्छे से पता होगी कि जैविक मतलब होता है लिविंग। तो अगर कोई भी परागण हो रहा है तो वह लिविंग फॉर्म की वजह से हो रहा है, यानी कि जीवित प्राणियों की वजह से हो रहा है, तो उसको हम कहते हैं बायोटिक फैक्टर्स। और अगर कोई निर्जीव जैसे कि हवा हो गया, पानी हो गया, उसके माध्यम से अगर हो रहा है तो उसको क्या कहा जाता है? बायोटिक फैक्टर यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे एबायोटिक फैक्टर यानी अजैविक घटक की वजह से क्या-क्या प्रक्रियाएं यहाँ पर हो सकती हैं, कौन-कौन से पॉलिनेशन यहाँ पर हो सकते हैं। चलिए तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे इंपॉर्टेंट, सबसे जो पहला पॉइंट यहाँ पर होगा वो है आपका यहाँ पर विंड पॉलिनेशन यानी कि वायु परागण। सबसे पहले आपका आ जाएगा यहाँ पर क्या? वायु परागण। अगर हवा के माध्यम से, वायु के माध्यम से परागण हो रहा है तो उसको किस नाम से यहाँ पर जाना जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो लिखेगा यहाँ पर एनीमोफिली। क्या? एनीमोफिली के नाम से इसको यहाँ पर जाना जाएगा और क्वेश्चन यहीं से बहुत ज्यादा आपका पूछा जाता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि अगर आप एनीमोफिली के बारे में बात करते हैं तो एनीमोफिली का क्या यहाँ पर मतलब होता है, तो आंसर करना कि जब विंड पॉलिनेशन हो रहा है, जब वायु परागण हो रहा है तो उसको हम एनीमोफिली यहाँ पर कहते हैं। इसी तरीके से आता है आपका हाइड्रोफिली।
क्या आ जाता है यहाँ पर? हाइड्रोफिली। और हाइड्रोफिली का क्या मतलब है? हाइड्रो, हाइड्रो मतलब होता है पानी। तो जब पानी के माध्यम से हो रहा है, यानी कि जब यहाँ पर वाटर pollination यानी जल परागण की प्रक्रिया यहाँ पर हो रही है, तो उसी को यहाँ पर क्या कहा जाता है? हाइड्रोफिली कहा जाता है। और यहाँ से आपका क्वेश्चन बहुत ज्यादा बनता है। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट बनता है कि अब बायोटिक फैक्टर, बायोटिक फैक्टर मतलब जो जीवित प्राणी हैं उनकी अगर हम बात करें, उनकी वजह से अगर हो रहा है तो उसको बायोटिक फैक्टर या फिर जैविक घटक कहा जाता है। और जंतुओं की वजह से, किसी जानवर के अगर की वजह से हो रहा है तो उसको कई बार हम यहाँ पर क्या कह देते हैं, जूफिली भी कह देते हैं। जूफिली भी हम इसको यहाँ पर कई बार कह देते हैं। जू का क्या मतलब होता है? चिड़ियाघर या सिर पे रखी हुई जुई? नहीं, जू का मतलब होता है यहाँ पर जंतु। तो जंतुओं की मदद से अगर वह हो रहा है तो उसको हम क्या कहेंगे? जूफिली हम उसको यहाँ पर कहते हैं। अब यहाँ पर आता है कीट परागण। क्या आता है यहाँ पर? कीट परागण, यानी कि अगर कोई परागण कीड़ों की वजह से हो रहा है, इंसेक्ट की वजह से हो रहा है, तो उसको किस नाम से यहाँ पर जाना जाएगा? तो लिखो यहाँ पर एंटमो, एंटेमोफिली के रूप में यहाँ पर जाना जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एंटमोफिली। तो कई बार आपसे पूछा जाता है कि कीट परागण यानी कि इंसेक्ट के माध्यम से हो रहा है तो उसको क्या कहा जाता है? तो आंसर करना है यहाँ पर कि उसे हम एंटमोफिली यहाँ पर कहते हैं। अगर आपसे कभी यह पूछा जाता है कि अच्छा यह बताओ कि बैट के माध्यम से, यानी कि कभी चमगादड़, चमगादड़ के माध्यम से, बैट के माध्यम से अगर हो रहा है तो उसको क्या यहाँ पर कहा जाएगा? आ जाओ भाई सभी बच्चे आ जाओ। तो लिखो यहाँ पर उसको हम कायरेप्टोफिली कहते हैं, कायरेप्टोफिली हम उसको यहाँ पर कहते हैं। कभी-कभी आपसे पूछा जाता है कि स्नेल की वजह से, यानी कि जो घोंघा होता है, घोंघा की वजह से अगर परागण हो रहा है तो उसको क्या कहा जाता है? मेलेकोफिली। क्या कहा जाता है? मेलेकोफिली यहाँ पर कहा जाता है। और अगर बर्ड के माध्यम से हो रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर कई बार आपसे यह पूछा जाए कि बर्ड यानी पक्षी, चिड़िया के माध्यम से हो रहा है तो उसको क्या कहा जाता है? ओर्नेथो, ऑर्नेथोफिली कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से काफी प्रश्न आप लोगों को यहाँ पर बनते हैं, ठीक है। तो इस चीज को यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, ठीक है, क्लियर है, सभी ने नोट कर लिया। तो अगर आपसे पूछा जाए कीट, कीट परागण हो रहा है तो उसे क्या कहते हैं? एंटेमोफिली। चमगादड़ के माध्यम से हो रहा है तो कायरेप्टोफिली, घोंघा के माध्यम से हो रहा है, स्नेल के माध्यम से हो रहा है तो मेलिकोफिली, पक्षी यानी कि, अ, पक्षी के माध्यम से हो रहा है तो ऑर्निथोफिली। क्लियर है। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है यहाँ पर कि कई बार यह भी होता है कि चींटियों के माध्यम से, यानी कि जो आंट्स हैं, जो चींटियाँ हैं, उनके माध्यम से अगर कोई पॉलिनेशन हो जाए तो उसको यहाँ पर क्या कहा जाएगा? ये भी आपसे कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो लिखो, इसे हम क्या कहते हैं? मर्मेकोफिली। मर्मेकोफिली इसको यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका आ जाता है सांप के बारे में। अगर सांप के माध्यम से हो रहा है तो सांप को क्या कहा जाता है? ओफिनो, है ना। तो सांप के माध्यम से अगर हो रहा है तो इसको क्या कहा जाएगा यहाँ पर? ओफिनोफिली कहा जाता है, ओफिनोफिली कहा जाता है, ठीक है। तो फटाफट से इसको नोट करिए, ठीक है, क्लियर है। चलिए, और जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं जल्दी से एक बार इस सेशन को लाइक जरूर कर दीजिए। और एक बच्चा कह रहा है कि मैम आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएँ, बट मेरा आज जन्मदिन नहीं है, पर धन्यवाद। मेरा जन्मदिन आता है 20 नवंबर को, तो उस दिन खूब विश करना, लड्डू पेड़े मिठाई सब भिजवा देना, ठीक है। चलो, तो सभी ने नोट कर लिया यहाँ पर इस चीज को, ठीक है। तो अगर चींटियों के माध्यम से हो रहा है तो इसको क्या कहा जाएगा? मेर, मेरमेकोफिली कहा जाता है। और सांप की वजह से हो रहा है अगर पॉलिनेशन तो उसको क्या कहा जाता है यहाँ पर? ओफिनोफिली यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है। इस चीज को आप लोग यहाँ पर ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अब जब कभी भी हम यह देखते हैं कि इतना कुछ हो गया, पॉलिनेशन हो गया, परागण हो गया, तो परागण के बाद अब क्या होगा? तो जब कभी भी परागण हो जाता है तो उसके बाद होता है पॉलिनेशन। नमस्ते नमस्ते सभी को नमस्ते। पॉलिनेशन, और पॉलिनेशन की अगर हम बात करते हैं तो वो कहलाता है फर्टिलाइजेशन। तो यहाँ पर जो पुष्पधारी पौधे होते हैं इनमें विशेष रूप से आप क्या देखेंगे कि पॉलिनेशन हो रहा है। और ये जो पॉलिनेशन होता है ये कैसा होता है? डबल पॉलिनेशन, द्विनिषेचन की प्रक्रिया यहाँ पर होती है। और जो भी आवृत बीजी होते हैं यानी एंजियोस्पर्म्स होते हैं, पुष्पधारी पौधे होते हैं, उनमें यह एक विशेष विशेष लक्षण के रूप में यहाँ पर जाना जाता है। तो जब यहाँ पर डबल फर्टिलाइजेशन हो जाता है तब क्या होगा कि जो भी ओव्यूल्स होते हैं, जो भी बीजांड होते हैं, वह बीजों के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। आपको बताया था ना मैंने, बीजों के रूप में वह परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है दीपक, सेम टू यू. बच्चे इतने परेशान हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे कि जो ओवरी होती है वह किसमें, फ्रूट में, यानी कि जो अंडाशय होता है वह किसमें परिवर्तित हो जाता है, फल में यहाँ पर परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। और जो ओवरी वॉल होती है यानी कि जो अंडाशय की भित्ति होती है वह किसमें परिवर्तित हो जाता है, तो आंसर करना पेरिकार्प में, यानी जो पेरिकार्प होता है उसमें यह परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। आ जाइए सभी बच्चे, आ जाइए, सभी बच्चे बड़े लेट लेट आ रहे हैं।
नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं कि अगर हम एंडोकार्प के बारे में बात करते हैं तो एंडोकार्प का क्या यहाँ पर मतलब होता है। अगर आपसे कभी यह पूछा जाता है कि एंडोकार्प का क्या यहाँ पर मतलब होता है, तो एंडोकार्प की अगर हम बात करें तो एंडोकार्प का मतलब होता है कि भ्रूण के विकास के लिए पोषक प्रदान करने वाले पौधों, बीज जो होते हैं, बीज जो होते हैं उनके बीच में जो ऊतक पाया जाता है, बीज सभी ने देखा है, बीज के बीच में कुछ ऊतक होते हैं। और आप सभी को यह भी पता होगा कि जो बीज होता है जब हम उसका रोपण करते हैं तो उसी से ही आगे जाकर के एक नया पौधा बन करके निकलता है। तो जब कभी भी आप बीज के बारे में बात करोगे तो बीज में कुछ सफेद ऊतक पाए जाते हैं जो ग्रोइंग फेज में, यानी कि जब यहाँ पर नया पौधा उग रहा है तो उस पौधे को पोषण यहाँ पर देते हैं। उन ऊतकों को क्या यहाँ पर कहा जाता है, तो भ्रूणपोष कहा जाता है। याद रहेगा। चलिए, तो ये जो पूरा का पूरा था ना, ये आपका पूरा का पूरा जो फ्लावर और पॉलिनेशन था, पुष्प और परागण था, यह एक ही कक्षा में, एक ही क्लास में मैंने आप लोगों को पढ़ा लिया है। सभी बच्चे एक बार इसको जरूर रिवाइज कर लीजिएगा। जो भी मैंने यहाँ पर बताया उसमें से एक ना एक क्वेश्चन तो जरूर ही आता है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था। और अगर आप सभी बच्चे डेली आएंगे तो फिर डेली मैं क्लास लूंगी, नहीं तो मैं क्लास ही बंद कर दूंगी, क्योंकि मैं परेशान हो गई हूँ। आप कभी बच्चे आ जाते हो 500 बच्चे, कभी 100 बच्चे भी नहीं होते हो। ये बड़ी दिक्कत वाली बात है, ये गलत बात है, बहुत गलत बात है। आप अगर किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको डेली क्लास में आना होगा, ठीक है। चलिए, तो एक बार सभी बच्चे जोरदार तरीके से इस सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और कल शाम को 4 बजे फिर से मैं एक नए टॉपिक के साथ यहाँ पर आऊंगी। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much, take care, bye bye, जय।